कल शुक्रवार यानी 28 जून वार्षिक अमरनाथ यात्रा शुरू होने जा रही है। ये यात्रा 19 अगस्त तक चलेगी। आप देख रहे हैं JK News Today में आपके साथ हिमानी कंधारी। 19 अगस्त को हिंदू कैलेंडर के श्रवण महीने की पूर्णिमा है और उस दिन अमरनाथ श्राइन में मुख्य पूजा होती है। श्री अमरनाथ श्राइन हिंदुओं का एक प्रमुख तीर्थ स्थल है। ये यात्रा बावन दिन के लिए चलेगी और ये साल में एक बार होती है। श्री अमरनाथ जी की श्राइन अनंतनाग जिले में हिमालय पर्वत श्रृंखला के बीच तेरह हजार फीट की ऊंचाई पर स्थित है। यहाँ पहुँचने के लिए दो मार्ग ले सकते हैं। पहला ट्रेडिशनल रूट पहलगाम चंदनवारी से होते हुए अमरनाथ केव श्राइन तक पहुंचता है। ये रूट 36 किलोमीटर का पैदल दुर्गम रास्ता है। इसके बेस कैंप पहलगाम है, जहां से यात्री पैदल ट्रैक करते हैं और इसके साथ उन्हें घोड़े, पालकी, पिट्ठू की भी सुविधा होती है। साथ ही में हेलीकॉप्टर सर्विस जो कि पहलगाम से पंचतरणी तक का सफ़र आसान बना देता है। इस रास्ते में महागुनस सबसे ऊंचा पॉइंट है जो कि 14,000 फीट की ऊंचाई पर स्थित है। ये ट्रेडिशनल रूट इसलिए कहा जाता है कि सबसे पहले यात्रा इसी रूट से शुरू हुई थी। दूसरा रास्ता है सोनमर्ग बालटाल की तरफ से, जो कि सिर्फ 14 किलोमीटर का है और कई यात्री तो एक ही दिन में आना जाना कर सकते हैं, लेकिन ये रास्ता बहुत नैरो है और मुश्किल। लेकिन यहाँ पर भी बालटाल से पंचतरणी तक के लिए हेलीकॉप्टर सर्विस है। ये यात्रा बहुत अहम यात्रा है, इसलिए सर्दियों की बर्फ़ पिघलते ही एडमिनिस्ट्रेशन इसके इंतज़ाम में जुट जाती है। यात्रा प्रबंध भी बहुत विशाल होता है। यात्रियों के रहने के लिए अलग-अलग पॉइंट पर टेंटेड अकोमोडेशन, टॉयलेट की सुविधा, खाना पीना, मेडिकल फैसिलिटीज़, मोबाइल कनेक्टिविटी, पानी की सुविधा और भी बहुत कुछ होता है। इसमें अहम है यात्रियों के लिए थ्री टायर Security कवर जो बेस कैंप Jammu से अमरनाथ श्राइन तक उपलब्ध है। पहले वर्ष से ट्रैक की मेंटेनेंस चाहे पहलगाम रूट हो या बालटाल, वो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन कर रही है। वैसे तो सरकार ने पंचतरणी से थोड़ा आगे तक सड़क बनाने का प्लान को मंजूरी दे दी है। तेरह हजार फीट की ऊंचाई पर स्थित अमरनाथ की गुफा में भगवान शिव के नेचुरल शिवलिंग बनते हैं जो बर्फ के होते हैं। बर्फ के नेचुरल शिवलिंग अपने पूरे आकार में पाँच से छह फीट तक शुरू में होते हैं, लेकिन जैसे-जैसे गर्मी बढ़ती है वैसे-वैसे उनका आकार छोटा होता जाता है। कई बार ऐसा देखा गया है कि बर्फ के शिवलिंग गर्मी की वजह से मुख्य दर्शन से पहले ही पिघल जाते थे। वैसे तो सरकार हर मुमकिन इंतजाम करती है इस यात्रा के लिए, लेकिन जैसे ये यात्रा सावन के महीने में होती है तो बारिश की वजह से कई बार रुकावटें आती हैं। 1996 में भारी बारिश और बादल फटने से लगभग 250 यात्रियों की जान चली गई थी। उसके बाद नीतीश सेन गुप्ता कमेटी बैठाई गई, जिन्हें बताना था कि यात्रा किस तरीके से सुचारू रूप से और सेफली चल सके और खराब मौसम का इम्पैक्ट कम से कम हो। तो नीतीश सेन गुप्ता कमेटी ने सिफारिश की कि ट्रैक के अलग-अलग हिस्सों पर किसी वक्त भी दस हज़ार से ज़्यादा यात्री नहीं होंगे।
भारी बारिश की वजह से 2022 में भी एक ट्रेजेडी हुई, जब अमरनाथ श्राइन में फ्लडिंग से 15 यात्रियों ने अपनी जान गंवाई। तो मौसम के बारे में जानकारी के लिए सरकार ने वेदर फोरकास्ट और अलर्ट के लिए बड़े पैमाने पर काम किया है। इस पर Jammu Kashmir के top weather expert Sonam Lotus ने ये कहा।
आप देखिए, monsoon as far as Amarnath ji Yatra is concerned, IMD as usual every year IMD make elaborate arrangement for forecasting of rainfall या एक्सट्रीम कोई भी any kind of severe weather हो उसको एक्सट्रीम का मतलब फोरकास्ट टाइमली फोरकास्ट करने के लिए एलाबोरेट अरेंजमेंट किया गया right from Jammu till Amarnath ji holy cave तक। तो this year also and let's see, let me tell you, एक हफ्ता या दो दिन या महीना पहले फोरकास्ट इसको नहीं कर सकते हैं वेदर, क्योंकि उसमें एक्यूरेसी बहुत कम रहता है। जैसे जैसे दिन दिन नज़दीक होगा तो अमरनाथ जी यात्रा या कोई भी हो तो बिल्कुल हमारा बिल्कुल वेरी वेल प्रिपेयर्ड आए, भारत मौसम विभाग बिल्कुल तैयार है। एलाबोरेट अरेंजमेंट जैसे कसी मतलब होली के से लेके, जैसे मैं बोल रहा हूँ पांच तरनी हो या शेषनाग, बालताल, नुनवान साइड में पूरा ऑटोमेटिक वेदर स्टेशन लगा हुआ है। तो उनके ऑब्जर्वेशन वेदर कैसे कैसे चेंज होता है उसमें on the basis of input from that those automatic weather station तो जो कर रहे हैं। And in addition to that since last year मतलब for facilitating better weather forecast, तो I am this Doppler weather radar in apart from Jammu and Srinagar, तो बनिहाल के बनिहाल के जो पहाड़ है पीर पंजाल के टॉप पे, वहाँ पे भी एक वेदर स्टेशन मतलब डॉपलर वेदर रडार लगा है। And data are inputs are coming from that VWR as well.
जैसे कि आपने जाना कि ये यात्रा बहुत डिफ़िकल्ट है, इसलिए इसमें मेडिकल फिटनेस पे खासा ध्यान दिया गया है और इस यात्रा पे 13 वर्ष से नीचे की आयु के बच्चे और 75 वर्ष से ऊपर के लोगों का इस यात्रा पे जाना अलाउड नहीं है। तो कल यानी 28 जून से 52 दिन के लिए ये यात्रा चलेगी, जिसमें Jammu Kashmir सरकार हर संभव इंतजाम कर चुकी है और साथ ही कड़ी निगरानी भी रखेगी। आप देख रहे हैं JK news today, video journalist Kakaram के साथ मैं हिमानी कंधारी।